हमारे देश में मकर संक्रान्ती के पर्व का विशेश महत है जिसे हर साल जन्वरी के महिने में धूम धां से मनाया जाता है इस दिन सूर्य दक्षिणाय से उत्तरायन हो जाता है परंपराओं के मुताबिक इस दिन सूर्य मकर राशी में प्रवेश करता है देश के विविन राजियों में इस पर्व को अलग अलग नामों से जाना जाता है इस बार 14 जन्वरी को मकर संक्रान्ती मनाई जाएगी आपको बताते हैं मकर संक्रान्ती के दिन की क्या है माननेता ह सूरी देव जब धनु राशी से मकर पर पहुंचते हैं तो मकर संक्रांती मनाई जाती है सूरी के धनु राशी से मकर राशी पर जाने का महत्व इसलिए अधिक है क्योंकि इस दमें सूरिय दक्षिनायन से उत्रायन हो जाता है उत्रायन देवताओं का दिन माना जाता है मकर संक्रांती के शुब मुहुर्त में इस्तनान और दान पुन्य करने का विशेश महत्वें इस दिन खिचडी का भोग डगाया जाता है पूर्वज आत्माओं की शांती के लिए खिचडी दान करने का भी विदान है मकर संक्रांती पर तिल और गुड का प्रसाद भी बाटायाता है चता तिल और गुड के लड़ू भी बनाई जाते हैं 2018 में सूर्य का मकर राशी में प्रवेश दोपेहर एक बचकर 57 मिनट पर होगा पुराणों के अनुसार संक्रांती से 15 गंटे पहले वह बात तक का समय पूर्णिकाल होता है इस बार यह अवधी चवदा तारिक से प्रारम होगी इसलिए मकर संक्रांती का तिल वहार चवदा जन्वरी को मनाया जाएगा और इसका पूर्णिकाल सुर्योदय से लेकर सुर्यास तक होगा जो बहुत की शुप संयोग है हाला कि 15 जन्वरी को मकर राशी में सुर्योदय होने के कारण करीव धाई घंटे तक संक्रांती के पूर्णिकाल का दान पुन्य किया जा सकेगा इसी के चलते संक्रांती का इस्तनान दोनो दिन यानि 14 और 15 जन्वरी को किया जा सकता है मकर संक्रांती पर कई जगा विशेश पतंग बाजी का आयोजन भी किया जाता है इस मकर संक्रांती पर सूर्यदेव धनु राशी जो व्रस्पती की राशी है से निकल कर अपने पुत्र शनी की राशी मकर में प्रविश्ट हो रहे हैं इस संक्रांती पर कुज अज्रा से विशेश लाव प्राप्त होगा मकर संक्रांती पर सूर्य की ये इस्तिती आपको एश्वरिय, शक्ति, आरोग्य और प्रतिबा संपन बना सकती है हाई नमस्ते इस इस नेहा वग्गा और यूर वाचिंग ग्लिप्स निन्स यहाँ मैं हूं मनु पंजावी आपका दोस्त आपका होस्त आप देख रहे हैं ग्लिप्स चैनल मेरे साथ सो कीप वाचिंग लव्यू आप देख रहे हैं ग्लिप्स निव्ज